अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि आप घर बैठे अपने मोबाइल के जरिए ही सिर्फ बैंक alinma का एप्लीकेशन डाउनलोड करके उसी के जरिए आप कैसे ऑनलाइन बैंक अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आपको बैंक पर जाने की ज़रूरत नहीं है, ना तो एटीएम कार्ड प्रिंट करने की ज़रूरत है। आपको मैं बताऊंगा कि आप कैसे अपने घर पर ही एटीएम कार्ड को ऑनलाइन डिलीवरी करा सकते हैं और उसके बाद में जो alinma bank का एप्लीकेशन है उसका इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र आईडी और पासवर्ड कैसे बनेगा, इसको भी इसी वीडियो में मैं पूरी डिटेल के साथ बताने वाला हूं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो देख लेते हो लेकिन लाइक भी नहीं करते हो और सब्सक्राइब भी नहीं करते हो, तो प्लीज़ अभी मैं रुका हूँ, अभी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं बहुत ही इंफॉर्मेटिव और यूज़फुल वीडियो को लाता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
मोबाइल से alinma Bank अकाउंट खोलने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में एक प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर जस्ट आपको टाइप करना है बैंक alinma. ये टाइप करने के बाद आपके सामने alinma bank की ऑफिशियल जो ऐप है वो आपके सामने आ जाएगा। आप इसको इंस्टॉल कर लें। मैंने पहले से इसको इंस्टॉल कर लिया ताकि टाइम की बचत हो। उसके बाद में ओपन कर लेना है। जो ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे तो थोड़ा वेट कर लें। आपके सामने यहाँ सबसे नीचे आप देख रहे हैं open account online Alinma bank, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ ओपन अकाउंट now पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आप सबसे नीचे आ जाएं, यहाँ पर आईडी नंबर में आपको अपना इकामा नंबर डाल देना है। इकामा नंबर फिल करने के बाद में आपको एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में यहाँ ये दोनों ऑप्शन में ये ऑटोमेटिक फिल कर लिया है। इशू प्लेस में आपका इकामा जहाँ से इशू हुआ है वो आप डालें। तो अभी तो इलेक्ट्रॉनिक इकामा बनना है तो इशू प्लेस नहीं दिया होता है, तो आप जहाँ पर रह रहे हैं उस जगह का नाम आप यहाँ पर सेलेक्ट कर दें। उसके बाद में आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद में जो अगला पेज ओपन हो रहा है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपको फिल कर देनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जेंडर में मेल या फीमेल आप जो भी हो सेलेक्ट कर लें। टाइटल में आप डॉक्टर, इंजीनियर, एचआर, हाइनेस क्या हैं आप वो सेलेक्ट कर लें। तो ज़्यादातर लोग मिस्टर ही होते हैं क्योंकि नॉर्मल काम में आते हैं। कंट्री ऑफ बर्थ, आप जिस भी कंट्री में आपकी पैदाइश हुई है यहाँ पर आपको वो फिल कर देना है। तो यहाँ पर मैं इंडिया फिल कर दिया हूँ। प्लेस ऑफ बर्थ, आपके पासपोर्ट पर प्लेस ऑफ बर्थ लिखा होता है, वहाँ से देख करके यहाँ पर आप प्लेस ऑफ बर्थ डाल दें। मैं यहाँ से पहले भर दिया हूँ ताकि टाइम की बचत हो। डेट ऑफ बर्थ, आपके पासपोर्ट पे जो आपकी तारीख पैदाइश है वो आप डाल दें। उसके बाद में प्रीफर्ड लैंग्वेज में इंग्लिश, अरबी जो भी है आप यहाँ सेलेक्ट कर लें। एजुकेशन लेवल में आपकी तालीम क्या है, ग्रेजुएट हैं, डिप्लोमा है, सर्टिफिकेट है या इलिटरेट हैं, पढ़े लिखे नहीं हैं, तो आप जो भी हो आप यहाँ से आकर के सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ ग्रेजुएट सेलेक्ट कर देता हूँ। First name in English, last name in English, आपके पासपोर्ट पे जो आपका नाम है वो पहला नाम और दूसरा नाम यहाँ पर इंग्लिश में आपको फिल कर देना है। नेशनलिटी, आप कहाँ के रहने वाले हैं, किस कंट्री से आपका ताल्लुक़ है वो आप यहाँ पर फिल कर दें। कंट्री ऑफ रिसाइडेंस, तो हर कोई सऊदी अरबिया में ही रह रहा है तो यहाँ पर सऊदी अरबिया ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहने देंगे। इसके बाद में आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद में फ्रेंड्स आपके सामने जो अगला पेज ओपन होगा, यहाँ पर आपको ध्यान देने की बात है कि इसमें आपको जो आपका नेशनल एड्रेस सऊदी अरबिया में बनता है उसको देख करके आपको पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर फिल करनी है। आप अपना नेशनल एड्रेस कैसे देख सकते हैं, आप जस्ट तवक्कलना में चले जाएं। तो मैं आकर के आपको दिखा देता हूं कि तवक्कलना से आप अपना नेशनल एड्रेस कैसे देख सकते हैं। तो अभी वेट कर लें, मैं तवक्कलना ओपन कर रहा हूं और वहां से मैं आपको दिखा देता हूं कि अगर आपने पहले से अपना नेशनल एड्रेस बना रखा है तो आप कैसे तवक्कलना से नेशनल एड्रेस देख सकते हैं। तो ये मैंने पहले से खोल कर रख दिया था, तो मैं यहाँ होम पे चला जाता हूँ। आप यहाँ डैशबोर्ड पर जब आप आ जाएंगे अपने तवक्कलना में, तो उसके बाद में आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके जब नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नेशनल एड्रेस, ये लोकेशन का जो आइकॉन बना हुआ है इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद में अगर आपका पहले से नेशनल एड्रेस बना होगा तो आप यहाँ से देख करके उस वाले पेज पर जा करके पूरी इन्फॉर्मेशन को आप फिल कर सकते हैं। लेकिन अगर नहीं बना हुआ आपका नेशनल एड्रेस तो एक क्लिक में आप कैसे बना सकते हैं, इसकी वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। आपको डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मैं दे दूंगा, वहां से आप जा करके देख सकते हैं। तो उसके बाद में ये देख सकते हैं कि सिटी में आप जिस भी शहर में रहते हैं सऊदी अरबिया में, वो आप फिल कर लें, पोस्टल कोड आप भर दें, स्ट्रीट नेम भर दें, ये सारी डिटेल आपको अपने तवक्कलना में जा करके नेशनल एड्रेस में देख करके पूरा फिल कर लें। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में एक ईमेल आईडी आप डाल दें, कंट्री कोड ये मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डाल दें, जो आपका सऊदी अरबिया में मोबाइल नंबर हो वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डालना है। बस आप ध्यान दें कि आपको ज़ीरो नहीं फिल करना है। उसके बाद में जब आप सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर देंगे तो आपको जस्ट नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपके सामने एक और पेज ओपन होगा। इस पेज में आप जिस भी कंट्री से आपका ताल्लुक है, चाहे आप इंडिया से हो, पाकिस्तान से हो, बांग्लादेश से हो, उसकी डिटेल आपको पूरी फिल करनी है। आप जिस भी कंट्री से हो वो कंट्री नेम पहले न खाने में आप सेलेक्ट कर लें। दूसरे खाने में आपका जो पिन नंबर है आपके मुल्क का, जहां पर आपका एड्रेस है वो पिन नंबर डाल दें। दूसरे खाने में भी वही डालना है। और चौथे खाने में एड्रेस आपके पासपोर्ट पे जो आपका एड्रेस है पासपोर्ट के बैक साइड में होता है वो आप एड्रेस यहाँ पर फिल कर दें। उसके बाद में आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है।
इस तरीके से जो यहाँ पर अगला पेज ओपन हो रहा है, यहाँ पर आपको जॉब से रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन आपको फिल कर देनी है। तो यहाँ आपको पहले खाने में प्राइवेट सेट कर लेना है क्योंकि हर कोई प्राइवेट जॉब करता है। उसके बाद में अगले खाने में आपको ये इकामे पे जो आपकी कंपनी या कफील का नाम है वो नेम आपको सेट कर देना है। स्टार्टिंग डेट में यहाँ आपने कब से काम शुरू किया है वो डेट आप लमसम डाल दें, कोई दिक्कत नहीं है। ऑक्यूपेशन में आपका जो काम है वो काम आप डाल दें, आपके इकामे पे लिखा होता है। टाइटल में जो काम आप कर रहे हैं वही काम आप फिर से यहाँ पर आप सेट कर लें। इनकम इन्फॉर्मेशन में पेरोल डाल दें क्योंकि हर किसी की सैलरी होती है, यहाँ पर पेरोल ही सिलेक्ट कर लें। उसके बाद में इनकम अमाउंट आपकी जो सैलरी है वो अमाउंट यहाँ पर आपको फिल कर देना है। इनकम फ्रिक्वेंसी में यहाँ पर मंथली आपको सेट कर लेना है। उसके बाद में इनकम सोर्स, इनकम रिसीव यानी आपकी जो सैलरी आती है कैसे आती है, तो हर अक्सर करके बैंक ट्रांसफ़र होती है तो ट्रांसफ़र सेट कर लें, नहीं तो कैश की है तो कैश सेट कर लें। उसके बाद में इनकम सोर्स में पेरोल ही रहने दें। फिर अगला जो है इनकम अमाउंट दो हज़ार इनकम अमाउंट आपका जो सैलरी है वो आप यहाँ पर सेट कर लें। इनकम फ्रिक्वेंसी में मंथली रहने दें। उसके बाद में यहाँ पर्पज ऑफ अकाउंट ओपनिंग, यहाँ से आपका बैंक अकाउंट का ओपनिंग का कारण क्या है तो यहाँ पर आप सेविंग सेलेक्ट कर लें। उसके बाद में यहाँ पर पूछ रहा है लास्ट में अकाउंट विथ अदर बैंक, यानी आपका किसी और बैंक में भी अकाउंट है, अगर है तो यस कर दें। अगर यस कर देंगे तो उसकी डिटेल भी आपको यहाँ पर डालनी होगी, तो मैं यहाँ पर नो कर देता हूँ।
इसके बाद में आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। फिर एक पेज और ओपन होगा। यहाँ पर आपको जो खाना दिख रहा है alinma आईडी, यहाँ पर आपको alinma आईडी डालनी है और वो आईडी डालनी है जो आपको याद रहे आसानी से। तो जस्ट आप अपना इकामा नंबर डाल दें और एक अंक और डाल दें, क्योंकि टोटल ग्यारह अंक की ज़रूरत होती है। उसके बाद में अगले में नो ही रहने दें, वेट नंबर में आपको कुछ नहीं डालना है। बकिया ये जो नीचे नो नो का ऑप्शन है सबको नो नो ही रहने दें, नो नो सबको ही रहने दें। उसके बाद में अगला जो ऑप्शन आएगा यहाँ आप देख सकते हैं, अगले ऑप्शन में एग्री एंड कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे तो उसके बाद में एक और पेज ओपन होगा, तो थोड़ा वेट कर लें, अभी प्रोसेसिंग में है। ये पेज अब लास्ट है, अबशर का ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपना अबशर का अकाउंट यूज़र आईडी, इकामा नंबर और अबशर का पासवर्ड डालना है। उसके बाद में तस्जील दुखूल पर क्लिक कर देना है। जब आप तस्जील दुखूल पर क्लिक कर देंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करके आपको मुताबिक यानी लॉगिन पर क्लिक कर देना है। इस तरीके से आपकी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगी इंशाअल्लाह। आप देख सकते हैं कि अकाउंट क्रिएटेड सक्सेसफुली, हमारा अकाउंट क्रिएट हो गया। इसकी एक स्क्रीनशॉट ले लें। उसके बाद में अगला ऑप्शन है एडिशनल सर्विस। इस तरीके से आपका अकाउंट तो क्रिएट हो गया है, लेकिन जो अगला ऑप्शन है बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, यहाँ से आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। अब जो अगला ऑप्शन आएगा वो एटीएम कार्ड और इंटरनेट ऑनलाइन इंटरनेट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आएगा। तो इसको एक्टिवेट करने के लिए आपको just submit and selected choice पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद में जो ये पेज ओपन हो रहा है, यहाँ से आपका इंटरनेट बैंकिंग का रजिस्ट्रेशन होगा, यानी आपके जो alinma का जो आप एप्लीकेशन डाउनलोड किए हैं उसी का ये यूज़र आईडी पासवर्ड यहाँ से क्रिएट हो रहा है। तो इसको ध्यान दें, जो भी आप यूज़र आईडी पासवर्ड डालें वो आप ध्यान रखें, क्योंकि यही आपके alinma bank का जो एप्लीकेशन है उसी का यूज़र आईडी पासवर्ड ही होगा। तो यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड और यूज़र आईडी डाल देता हूँ, आप भी अपने मन मुताबिक जो भी आपको आसान लगे वो आप डाल दें। बस ध्यान देने वाली बात है कि यूज़र आईडी आठ अंक से सोलह अंक के अंदर होनी चाहिए और पासवर्ड कम से कम आठ अंक का होना चाहिए। यूज़र आईडी और पासवर्ड डालने के बाद आपको जस्ट नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी डालने के बाद में कंफर्म रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देना है। फिर जो अगला ऑप्शन आएगा इसको आपको अलाउ कर देना है लोकेशन को। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं print from Alinma ATM card, ये एटीएम कार्ड वाला लास्ट पेज है, लास्ट ऑप्शन है। आप, आप अपना एटीएम कार्ड प्रिंट करना चाहते हैं या अपने डिलीवरी एड्रेस पे आप मंगाना चाहते हैं, जो आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ पर ऑप्शन चूज कर लें। डिजिटल कार्ड भी आप रख सकते हैं, अगर आपके मोबाइल में एनएफसी सपोर्ट करता है तो आपको प्रिंट कराने की ज़रूरत नहीं, आप डिजिटल कार्ड अपने मोबाइल में रख करके आप उसको यूज कर सकते हैं। तो हमको मशीन पर नहीं जाना है प्रिंट कराने, हमको इतना टाइम नहीं रहता है, तो हम डिलीवर टू माय एड्रेस पर क्लिक कर देंगे।
इसके बाद में आपका जो नेशनल एड्रेस वाला पूरा एड्रेस है वो ये ऑटोमेटिक कैच कर लेगा। आप पूरा देख लें एक दफ़ा, अगर एड्रेस सही है तो उसके बाद में रिक्वेस्ट कार्ड पर आप क्लिक कर दें। जब आप रिक्वेस्ट कार्ड पर क्लिक कर देंगे तो बैंक वाले आपके रजिस्टर एड्रेस पर वो तीन से चार दिन के अंदर आपका एटीएम कार्ड सेंड कर देंगे। आप देख सकते हैं कि आखिर में मैसेज आ गया, अकाउंट क्रिएटेड सक्सेसफुली, आपका alinma आईडी ये है, अकाउंट नंबर ये है, तो पूरी डिटेल आपके सामने आ गई है। आप इसको प्रिंट करके रख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए।